Dear students, दो महीने exam के अब कुल मिलाकर बचे हैं। क्या फील हो रहा है, कैसा आपको लगता है, कहाँ तक आपकी तैयारी पहुंची है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल कैसा है? क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स अपने कमेंट्स में हमें लिखते रहते हैं कि तैयारी हमारी ठीक नहीं चल रही है, हम भूल जाते हैं, रिवीजन नहीं कर पा रहे हैं, टॉपिक्स को ठीक से नहीं कंप्लीट कर पा रहे हैं। अभी कल ही एक सेट आया और कुछ लोगों के जिनके मार्क्स कम आए वे बहुत जल्दी अपनी कॉन्फिडेंस को गिरा देते हैं, ये डिसीज़न लेने लगते हैं कि इस बार हमारा नहीं होगा, हमारी तैयारी अच्छी नहीं है, हम कुछ भी याद नहीं रख पाते। इस तरह से आप अपने डिसीज़न को इतनी जल्दी अपना लें। देखिए, पिछले दिनों हमारे इस GS परिवार के एक सदस्य ने कमेंट भेजा था अपना, जिसमें उन्होंने कहा था कि पिछले exam में उन्होंने मात्र दो महीने तैयारी की थी और 88 मार्क्स पाया था। हालांकि उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, रिजल्ट नहीं हुआ क्योंकि कट ऑफ 96 गया था, लेकिन अगर दो महीने की तैयारी में 88 मार्क्स लाया जा सकता है, उन्होंने तो यहाँ तक कहा कि मात्र लूसेंट पढ़ने से। हमने जिस बात पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया, जो हमें अच्छा लगा, वो ये कि उन्होंने कहा कि मात्र दो महीने की तैयारी में हमने 88 मार्क्स लाया। ये हमें नहीं पता कि उनका strength क्या था, लेकिन उनके कमेंट के अंदाज से ये लग रहा था कि उन्होंने दो महीने में मोटे तौर पर तैयारी की और अच्छे मार्क्स लाए। आपके तो दो महीने अभी बचे हैं और पिछले कम से कम तीन महीने से, दो से तीन महीने से आप हमारे साथ हैं और शायद उससे भी पहले से आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी स्तर पे। तो ऐसे में आप ये क्यों सोच लेते हैं कि आपकी तैयारी अच्छी नहीं है? आप एक सेट बनाते हैं, सेट कम स्कोरिंग होता है और आप क्विट इंडिया मूवमेंट का अभियान चला लेते हैं। हमारा मानना है कि यह सही नहीं है। अभी दो महीने हैं और आपको हम बताएं, एक एवरेज स्टूडेंट भी, एक एवरेज स्टूडेंट अगर अभी आ जाए हमारे पास और वो ये कहे कि वो इस exam को निकालना चाहता है, तो हम कहेंगे कि ये पॉसिबल है, संभव है। अभी भी जब उसकी बहुत तैयारी नहीं हो तो आप ये नहीं अभी सोच लें कि आपकी तैयारी इतनी कम है कि आप इस exam को नहीं निकाल सकते हैं। अभी दो महीने बचे हैं, लगभग साठ दिन बचे हुए हैं, तो आपके पास टाइम अभी सफिशिएंट है। हम लोग analysis करेंगे जब एक महीने बचेंगे। हाँ, तब इस वो समय होगा जब डिसीजन लिया जा सकता है कि हमारी तैयारियों में कमी है या इस एक महीने में संभव हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। तो अभी से आप इस बात को नहीं मान लें। अभी दो महीने में हम लोग बहुत कुछ करेंगे, एवरी डे टेन टॉपिक्स कर रहे हैं, सेट बनाएंगे, साथ ही कुछ रिवीजन वक्त भी चलेगा। तो इस एक महीने से, एक महीने में कम से कम अभी जो आने वाला वन मंथ है उसमें ही अंदाज लग जाएगा कि हमारी तैयारी किस स्तर पे पहुंची है और हम किस strength पे हैं, किस लेवल पे हैं। तो अभी तत्काल अब ये डिसीज़न ना ले लें कि इस बार अब हमारा कुछ नहीं होगा। अभी बहुत समय है, आपको हम बताएं कि ये समय अभी इतना है कि अगर तैयारियों में कमी है तो उसको कंसोलिडेट किया जा सकता है। डेली टॉपिक्स बनाकर कुछ सेट्स अगर संभव हो तो आप थर्टी क्वेश्चंस के ही आप सेट बनाएं ज़रूर। साथ ही रिवीजन वर्क्स करते रहें और कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स को याद भी करें जो याद करने वाला है। संभव है ये होगा। हम लोग देखेंगे कि आप ही में से कई लोग ऐसे हैं जो इस exam को अच्छे से निकालेंगे, जबकि आपके कॉन्फिडेंस अभी उस स्तर पे नहीं है। आप ही निकालेंगे, ये संभव होगा, क्योंकि जब आप लो प्रोफाइल में, लो कॉन्फिडेंस में एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे तो पाँच से सात क्वेश्चंस आपके सिर्फ इस मनोभाव के कारण गलत हो जाएंगे। तो कॉन्फिडेंस को अपने गिरने ना दें। कई बार एकदम पूरा आपके अंदर जितनी क्षमता है उससे एक्यूमुलेट कर, उससे इकट्ठा कर exam में लोग बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे डालते हैं। जिसे कहते हैं ना कि अंतिम समय की लड़ाई। तो आपको इसी तरह का इंस्टिंक्ट बना के रखना है, विशेषकर वे छात्र जिनको इस बार इस exam को निकालना है। तो आप क्विट ना करें, इसलिए कि अभी समय है, अभी क्विट करने का समय नहीं है। अभी टाइम, समय आपके पास वन मंथ मोर अभी ऐसा है जब आप कंसोलिडेट करेंगे अपनी तैयारी को, और तब देखा जाएगा कि आपकी तैयारी, हमारी तैयारी, हमारा ये स्टाइल ऑफ जो गेट टुगेदर का है, ये कितना वर्थ वाइल है। अभी से ये सोच लेना सही नहीं होगा। तो आप अपने कॉन्फिडेंस को बनाए रखें, डेली कुछ कंसोलिडेट करें अपनी तैयारी को, और मन में ये नहीं आने दें कि हम इस exam को नहीं निकाल सकते हैं। आप तैयारी पिछले दो तीन महीने से तो ऑलरेडी कर रहे हैं और पहले से भी आपकी तैयारी होगी थोड़ी बहुत भी। जो बिल्कुल अभी शुरुआत से हैं, एकदम स्टार्ट जिन्होंने लिया है, वो भी दो तीन महीने से तो तैयारी कर रहे हैं और आने वाले दो महीने में अभी बहुत कुछ करने को है। हम लोग देखेंगे, करेंगे और बहुत सारे सेट्स भी बनाएंगे। धीरे धीरे अंदाज लग जाएगा कि हमारा स्तर क्या है, हम कितने फाइटिंग स्पिरिट के साथ इस इस युद्ध में सम्मिलित हैं और कहाँ तक हमारी जो जो हमारा विजय रथ है ये कहाँ तक पहुँचेगा, ये सब पता चल जाएगा। लेकिन अभी आप क्विट ना करें किसी भी तरह से। फाइट का जो स्पिरिट है वो बना रहेगा तो ये अंतिम समय में आपको बड़ा लाभ देगा। एग्जामिनेशन हॉल में ये फाइटिंग स्पिरिट बहुत काम करता है, आपका पाँच सात क्वेश्चन एक्स्ट्रा बन जाएगा। कंफ्यूजन से क्वेश्चंस गलत होते हैं, लेकिन अगर आपके अंदर आत्मबल होगा, कॉन्फिडेंस बिल्ड किया हुआ होगा, आपको लगेगा कि हमने तैयारी की है, हमने पढ़ा है, ये exam कैसे, ये क्वेश्चन कैसे गलत हो सकता है, तो डेफिनेटली क्वेश्चंस कुछ एक्स्ट्रा आपके सही होंगे। तो यहीं पर आपसे विदा लेंगे। आपको अपने इस डिसीज़न को अभी होल्ड करके रखना है, अभी डिसीज़न नहीं लेना है कि आपका इस बार नहीं होगा। रिवीजन करते रहें, एक नए एपिसोड के लिए तैयार रहें, जल्द आएगा। तब तक के लिए टेक केयर।